हेलो फ्रेंड्स, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल पर। I welcome you all. और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं झारखंड राज्य से संबंधित कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट थर्टी current affair के क्वेश्चन, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे पहले झारखंड राज्य से संबंधित और भी current affairs के वीडियोस चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड हैं, उनकी प्लेलिस्ट बनी हुई है और कुछ इंपॉर्टेंट वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहाँ पे जा कर के वीडियोस को देख सकते हैं। उसमें भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया है जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम लोग अपना आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख रहे हैं, झारखंड का कौन सा थाना राज्य का पहला स्मार्ट थाना बना? आपके सामने चार ऑप्शन है और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन सी, कोतवाली थाना, जो कि रांची में है। और जैसा कि आपको पता है कि रांची झारखंड की राजधानी भी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन है, दाल भात योजना का नाम परिवर्तन करके क्या कर दिया गया है? तो ये किया गया है मुख्यमंत्री कैंटीन योजना। यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है तो आपको अच्छे से याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, धार्मिक स्वतंत्रता विधेयक पारित करने वाला झारखंड देश का किस क्रम का राज्य है? आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, पहला। ठीक है, धार्मिक स्वतंत्रता विधेयक पारित करने वाला झारखंड देश का पहला राज्य बन गया है। तो क्वेश्चन अपने आप में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। अगर आप चाहें तो व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, और टेलीग्राम चैनल से भी आप जुड़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, जीएसटी पारित करने में झारखंड भारत में किस स्थान पर है? और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तीसरा। जीएसटी की बात करें तो इसका फुल फॉर्म है goods service goods and service tax, वस्तु एवं सेवा कर, जो कि एक जुलाई 2017 से भारत में लागू हो गया था। ठीक है, ये एक प्रकार का इनडायरेक्ट टैक्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, झारखंड का पहला शू बैंक कहाँ खोला गया है? आपके सामने चार ऑप्शन है, गोंडा, रांची, चाईबासा या दुमका। और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन सी, चाईबासा में झारखंड का पहला शू बैंक खोला गया है। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि झारखंड का पहला शू बैंक है। अगला प्रश्न है आपके सामने, झारखंड के किस ग्राम को जल संरक्षण की दृष्टि से आदर्श गांव का सम्मान प्राप्त हुआ? Most important question of the video and the correct answer of the question is Sonua Beda. ठीक है, क्या है ग्राम का नाम? सोनुआ बेड़ा। तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पे हमारा सही आंसर।
अगला प्रश्न है आपके सामने, नवनिर्मित नगर पंचायत डोमचांच किस जिले में स्थित है? आपके सामने चार ऑप्शन है, पलामू, रामगढ़, गिरिडीह या कोडरमा। और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा कोडरमा, ठीक है, D is our correct answer. प्रश्न है आपके सामने, राज्य के किस विद्यालय में योग में स्नातकोत्तर पढ़ाई की शुरुआत की गई है? ठीक है, I am sorry अगर मैंने यहाँ पे प्रोनाउंसिएशन गलत किया हो तो। और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रांची विश्वविद्यालय, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, झारखंड राज्य का नवा नगर निगम कौन सा है? There is four option given and the correct answer of the question is Giridih, ठीक है, ऑप्शन बी। पिछले वीडियो में भी मैंने इस क्वेश्चन को डिस्कस किया था, ठीक है, गिरिडीह जो है झारखंड राज्य का नवा नगर निगम है, ठीक है। अगला प्रश्न आपके सामने, शहीद ग्राम विकास योजना की शुरुआत राज्य सरकार ने किस गांव से की? तो ये की है उलू उलीहातू, ठीक है, से, ठीक है, उलूहाती गांव से की है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम, हम लोग आते हैं। क्वेश्चन है, राज्य में किस जलप्रपात को सर्वश्रेष्ठ जलप्रपात का पुरस्कार दिया गया? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, हुंडरू, ठीक है, हुंडरू। यहाँ पे जो मैंने आपसे क्वेश्चन डिस्कस किया था इसमें जो है उली हातू है, ठीक है, उली हातू। प्रश्न है आपके सामने, निम्न में से किस भाषा को झारखंड के स्कूली कोर्स में शामिल किया गया है? तुलु, मगही, अंगिका या कोंकणी? और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, कोंकणी भाषा को झारखंड के स्कूली कोर्स में शामिल किया गया है। प्रश्न है आपके सामने, झारखंड के किस व्यक्ति को फ्रांस में आयरन मैन की उपाधि से नवाजा गया? यूरोप कॉन्टिनेंट का देश है फ्रांस, ठीक है, इसकी राजधानी क्या है मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बताइएगा। तो किस व्यक्ति को, झारखंड के किस व्यक्ति को आयरन मैन की उपाधि से नवाजा गया है? तो ये हैं कृष्णा प्रकाश, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, अच्छे से याद कर लीजिएगा आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोहार झारखंड की शुरुआत झारखंड में कब की गई? तो ये की गई है कब? पंद्रह नवंबर 2017 को, ठीक है, that is why option B is our correct answer. अगला प्रश्न है आपके सामने, झारखंड में चलाई जा रही एम्बुलेंस सेवा किस लिए सरकार, एम्बुलेंस सेवा के लिए सरकार ने कौन सा नंबर जारी किया गया है? तो ये है 108, ठीक है, one zero eight is our correct answer.
अगला प्रश्न आपके सामने, झारखंड राज्य के किस जिले में गिफ्ट मिल्क कार्यक्रम की शुरुआत की गई? और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा लातेहार, ठीक है, लातेहार। प्रश्न आपके सामने, गिफ्ट मिल्क कार्यक्रम के तहत स्कूली बच्चों को कितना दूध दिया जाता है? तो ये दिया जाता है 200 एम एल, ठीक है। वर्तमान समय में झारखंड राज्य के कृषि सचिव कौन है? ठीक है, कृषि सचिव कौन है झारखंड राज्य के? तो ये हैं पूजा सिंघल, ठीक है। प्रश्न है आपके सामने, झारखंड सरकार ने वर्ष 2018 को घोषित किया है, क्या किया है घोषित? आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, कुपोषण निवारण दिवस, बाल निरोग वर्ष, महिला उद्यमी वर्ष या स्वच्छता वर्ष, ठीक है। और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, बाल निरोग वर्ष। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। लास्ट में आपसे मैं एक, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछूंगी जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना होगा। प्रश्न है आपके सामने, झारखंड के किस जिले में ई समाधान योजना चलाया जा रहा है? आपके सामने चार ऑप्शन है, गिरिडीह, धनबाद, पलामू या रांची। और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए गिरिडीह। भारत एवं विश्व के अन्य देशों में झारखंड की ब्रांडिंग करने की जिम्मेदारी किसे सौंपी है? महेंद्र सिंह धोनी, दीपिका कुमारी, सुधीर होरो या वरुण एरॉन। और इस क्वेश्चन करेक्ट आंसर जाएगा सुधीर होरो, ठीक है, सुधीर होरो। प्रश्न है आपके सामने, कौन सा निकाय राज्य का पहला कैशलेस निकाय बना? रांची, धनबाद या चास या आदित्यपुर, ठीक है, कौन सा निकाय राज्य पहला कैशलेस निकाय बना? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा रांची, ठीक है। रांची बहुत ही न्यूज़ में रहा है तो आप लोग को सभी चीज़ें याद कर लीजिए रांची से रिलेटेड कि क्या क्या हुआ है यहाँ पे। केरोसिन तेल में बिचौलियों को समाप्त करने वाला देश का पहला जिला कौन बना? क्योंकि ये देश का पहला जिला बना है तो क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा चतरा, ठीक है, Chatra. Option B is our correct answer, ठीक है। दस मिनट में लगभग आपके तीस क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे, तो आप पूरा अच्छे से याद कर लीजिएगा। झारखंड सरकार द्वारा शिक्षा के स्तर को सुधारने के लिए किस कक्षा में बोर्ड की परीक्षा लागू करने की घोषणा की गई है? तो ये है क्लास एट्थ, ठीक है, क्लास एट्थ में ही जो है बोर्ड की परीक्षा लागू करने का अनाउंसमेंट किया है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। अब झारखंड राज्य में क्लास एट में ही बोर्ड की परीक्षा लागू की जाएगी, ठीक है।
अगला प्रश्न है आपके सामने, अक्षय पात्र योजना के लिए झारखंड के किस जिले का चयन किया गया है? आपके सामने चार ऑप्शन हजारीबाग, रांची, खूंटी या पलामू। और इस क्वेश्चन करेक्ट आंसर होगा हजारीबाग, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, और एट्थ क्लास वाला जो बोर्ड वाला है वो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अभी तक के झारखंड में, अभी तक के झारखंड में पूर्ण बहुमत की सरकार किस वर्ष बनी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन करेक्ट आंसर होगा 2015, ठीक है, 2015। प्रश्न है आपके सामने, झारखंड सरकार के फैसले के अनुसार अब राज्य का वित्तीय वर्ष कब से कब तक चलेगा? तो ये चलेगा कब से कब तक? जनवरी से दिसंबर, जैन टू दिसंबर, ठीक है, जे टू डी। प्रश्न है आपके सामने, झारखंड सरकार के नए फैसले के अनुसार महिला के नाम पर होने वाली रजिस्ट्री का स्टाम्प शुल्क कितने रुपए निर्धारित किए गए हैं? तो ये किया गया है कितना? एक रुपये, सौ रुपये, एक हज़ार या दस हज़ार। और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा एक रुपये, ठीक है, A is our correct answer. और ये भी क्वेश्चन मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। अगला प्रश्न है आपके सामने, स्वच्छ सुंदर शौचालय पुरस्कार 2019 में पूरे देश में झारखंड का स्थान कौन सा था? तो झारखंड का स्थान था पहला, ठीक है, फर्स्ट आया है झारखंड, तो बहुत ही अच्छी बात है। तो option B is our correct answer. मैंने आपसे कहा था लास्ट का क्वेश्चन आपसे मैं पूछूंगी जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना होगा। तो क्वेश्चन क्या है, झारखंड के मुख्यमंत्री रघुवर दास ने 1 मार्च 2019 को निम्न में से कहा कौशल कॉलेज का उद्घाटन किया? आपके सामने चार ऑप्शन है, हजारीबाग, चाईबासा, बोकारो और रांची। आपको यू आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग ज़रूर दीजिएगा। और बाकी के जो current affairs के पार्ट्स हैं उसको ज़रूर देखिए, प्लेलिस्ट में भी आप देख सकते हैं, प्लस मैंने लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Thank you so much for watching, thank you.